हेलो फ्रैंट्स तो कैसे हो सब मैं आपके लिए बहुत ही अच्छी एक न्यूज ले के आ चुका हो मैंने पियानो का कोर्स एक क्रियेट करके रखा है अगर आपको पर्चेस करना है जिसमें मैंने बताया है कि पियानो में जु सारे कम पदनी सब वो कैसे प्ले होता है और कोर्स पूर्य अकपूर आपको दे दूँगा सो अब चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं हेलो फ्रैंट्स तो आज हमारा न्यू सोंग आ चुका है और वह भी अरेजित सिंग का जिसका सौंग का नाम है दोका और हम बहुत दिनों के बाद यह टूटोरियल करने जा रहा है अब तक जो भी वीडियो से हमारे वो रियक्शन बेस थे या फिर मेरेज वीडियो थे तो आज हम जो सौंग क्रेट करने जा रहा है उसका नाम है दोका और अरेजित सिंग ने यह सौंग आया है तो चलो यह सौंग को स्टार्ट करते हैं जल्दी से वीडियो को लाइक कर द है ओकर सबसे पहले दो लाइन ऐसे होती हो और फिर से और फास्ट में प्ले होती है ओके सबसे पहले दो लाइन में है और वग सकाइब करनारा है इस करना है देखो यह दो बार हमने slow play किया अब तीसरी और चौथी बार हमने fast play करना है ओके अब इसके बाद जो दो लाइने आने वाले हैं वो ऐसे play होती है उसके बाद अब जो भी लाइन आने वो ऐसे play होती है ओके अब इसके आगे जो प्ले होगा वो chorus की लाइन प्ले होगी पर यह जो दो लाइन है वो हम slow में देख लेते हैं क्लियर हैं यहां तक जो भी प्ले किया वो आपको समझ आ गया होगा अब हम आगे देखेंगे chorus की लाइन main chorus line ओके और यहां तक आपको पूरी का पूरा अगर समझ जगा है तो ठीक है वरना फिर से एक बार वीडियो वापस करके देख सकते हो तो चलो हम आगे chorus की लाइन देख लेते हैं वो कैसे प्ले होती है अब main chorus line ऐसे प्ले होती है देखो सबसे पहले दो लाइन ऐसे प्ले होती है chorus की main chorus line की तो देखो इसको श्लो में okay फिर आगे की दो line ऐसे प्ले होती है आगे की दो line अब ऐसे प्ले होती है okay तो आगे की दो line हम देख लेते हैं देखो अब हमारा फिर से chorus वल है तेरा नाम दोका रख दो नाराज होगे क्या तेरा नाम दोका रख दो नाराज होगे तो वह वाली line फिर से प्ले करते हैं देखो clear है so मैंने पूरे का पूरा आपको बज़ा के दिखा आप देखो chorus की line से लेकर फिर से में एक प्ले करके आपको पूरे का पूरा देखा देखा देता हो देखो क्योंक झाल झाल कि अब चलो हम बीच की लाइन देख लेते हैं अगर बीच की लाइन से पहले कोई ट्यूनिंग आते तो वह भी देख लेते हैं अब चलो बीच की लाइन देखते हैं बीच की लाइन में सबसे पहले दो लाइन ऐसे प्ले होती है देखो ओके सबसे पहले दो लाने स्लो में देख लेते हैं देखो ओके अब आगे की दो लान ऐसे पहले होती है देखो ओके अब यह दो लाइन देख लेते हैं अब हम आगे की देख लेते हैं तो हमने बीच की लाइन में चार लाइने देख ली अब उसके आगे वाली लाइन हम देखते हैं अब जो भी मैं आगे लाइन प्ले करने वाला हूँ वह अल्रेडि हमने प्ले करके रखी हैं क्यूंकि वह अब दूबारा रिपीट हो रहे हैं तो वह यही लाइन है तो यह तो लाइन प्ले और करने है इसके बाद तो हम यहां तक ही रखते हैं क्योंकि मुझे जब तक पता है तो मेरी वार्डेंश जितनी भी है तो यह बीच की लाइन के बाद कोरस के लाइन तक पूरा प्ले करेंगे इसके बाद यहां तक कोई वीडियो तक पहुंचा भी नहीं होगा अगर किसी को करना है तो वह पेड होगा पूरे का पूरा करवाना है तो पेड होगा पर यहां तक हम पूरे का पूरा प्ले कर दिया है कैसा लग गए वीडियो प्लीज वीडियो को लाइक करके बताना और चैनल पे नहीं हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब के साथ बेल आइकन को प्रेस कर देना क्यूंकि हम कोई भी न्यू स्वांग प्ले करते हैं तो उसको नॉटिफिकेशन सबसे पहले मिलते हैं और सबस झालब एलब एलब जालब एलब एलब